हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां हम लोग देख रहे हैं अकाउंटिंग का वीडियो। और जैसा कि अभी हम लोगों का चल रहा है जनरल का सीरीज, तो आज के इस क्लास में, आज के इस क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कि जब भी हम लोगों को ट्रांजैक्शन परचेज या सेल से मिलेगा तो उसका ट्रीटमेंट हम लोग कैसे करेंगे, ठीक है। तो देखिए, दो चीज़ इसमें आपको नोट करना होगा। सबसे पहले जो परचेज या सेल हो रहा होगा वो गुड्स का हो रहा होगा या इन्वेस्टमेंट या अदर एसेट्स का हो रहा है, इस पे नोटिस करिएगा, ठीक है। तो आपका जो भी जनरल एंट्री आप पास करेंगे तो कभी गलत नहीं होगा। अब रहा सवाल कि गुड्स क्या होता है, तो आप सबको मैं बहुत बार बता दिया हूँ, बाकायदा एक वीडियो भी मैंने बनाया था कि गुड्स क्या होता है और गुड्स के लिए क्या-क्या अकाउंट हम लोगों को ओपन करना पड़ता है। तो एक बार आप वो वीडियो देख लीजिएगा। फिर भी मैं एक बार यहाँ पे आपको समझा देता हूँ कि इन दोनों में क्या फ़र्क है। देखिए, ये आपका शॉप है, ठीक है, और आप क्या करते हैं ना, मान लीजिए कि आप कंप्यूटर्स परचेज करते हैं, मतलब ये आपका काम है, आप कंप्यूटर खरीदते हैं और फिर इन कंप्यूटर्स को आप बेच देते हैं, ठीक है ना, आप सेल कर देते हैं और जो भी प्रॉफिट आता है वही आपका, मतलब उसी से आपका बिजनेस चल रहा है, ऐसे समझ जाइए, ठीक है ना। तो अभी आप किस पे डील कर रहे हैं, आपका जो मतलब आपका बिजनेस किस पे चल रहा है, आप डील क्या कर रहे हैं, कंप्यूटर का आप डीलर है, आप कंप्यूटर पे डील कर रहे हैं, आपका बिजनेस टिका हुआ है कंप्यूटर खरीदना और बेचने में, तो ये कंप्यूटर आपका गुड्स होगा। ये कंप्यूटर यहाँ पे आपका क्या कहलाएगा, गुड्स कहलाएगा। तो गुड्स क्या होता है, जो चीज़ हम लोग उस पर्पस के लिए बेचते, बे, खरीद, बे, खरीदते हैं, बेचने के पर्पस पे। कौन सा पर्पस, बेचने के पर्पस पे अगर कोई चीज़ को खरीदा जाता है जिससे कि हम प्रॉफिट अर्जित कर सके, उस चीज़ को हम अकाउंट में गुड्स कहते हैं, ठीक है। अब यही चीज़ क्या हुआ कि फिर एक शॉप है, आपका नहीं किसी और का है, और ये अगर कपड़ा खरीदता है, ये क्या करता है, ये आपका कपड़ा खरीदता है और फिर कपड़ा को बेचता है। क्लोथ, ये क्लोथ खरीदता है और बेचता है, तो यहाँ पे ये इसका क्या हो गया, गुड्स हो गया क्लोथ, ठीक है। अगर ये कंप्यूटर खरीद रहा है, सपोज ये अगर कंप्यूटर खरीद रहा है बिजनेस में यूज करने के लिए, जैसे कि बिल वगैरह निकालने के लिए, बिल वगैरह निकालने के लिए, अकाउंट्स मेंटेन करने के लिए, टैली सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के लिए वगैरह वगैरह के लिए कंप्यूटर परचेज कर रहा है, that means this computer is purchase for बिजनेस यूज, ऐसा मैं कह दूँ, बिजनेस में यूज लाने के लिए अगर इसका यूज किया खरीदा जा रहा है तो that means ये क्या है, ये आपका एक एसेट्स है। ये क्या है, एसेट्स है, ठीक है। तो जब आप एसेट्स परचेस करेंगे और जब आप गुड्स परचेस करेंगे तो इन बोथ केस जो ट्रीटमेंट होगा वो अलग-अलग होगा। तो वही आज हम लोग देखने वाले हैं क्या अलग-अलग होगा। तो यहाँ पे देखिए जैसे लिखा हुआ है कि अगर आप परचेज ऑफ सेल या गुड्स कहते हैं, करते हैं तो क्या होता है, when goods are purchase, purchase account is open and on sale of goods sale account is open. मतलब जब भी आप परचेस करेंगे गुड्स या फिर मतलब जब भी आप <clears throat> goods को परचेज या सेल करेंगे ना तो ही परचेज और सेल अकाउंट बनता है, बात खत्म। और इससे ज्यादा जानने का जरूरत नहीं है अभी फिलहाल के लिए। दूसरा, जब भी आप एसेट्स या फिर कोई इन्वेस्टमेंट पे का चीज खरीदेंगे या बेचेंगे ना तो रिलीवेंट अकाउंट बनता है। रिलेवेंट अकाउंट बनता है मतलब जैसे कि अगर आप कंप्यूटर खरीद रहे हैं and computer is your, suppose computer is your assets, then computer account will be open. अगर आप कोई मशीनरी खरीद रहे हैं सपोज, है ना, मशीनरी खरीद रहे हैं, that that time the machinery account will be created, opened, ठीक है। इस प्रकार से ये इनको हम लोग डील करेंगे, ठीक है। वही चीज यहाँ पे लिखा हुआ है, when investment and other assets such as plant, building, furniture, etc are bought or sold, purchase account and sale account not opened. मतलब इनके लिए कभी भी परचेज या फिर सेल अकाउंट नहीं खुलना चाहिए। इसका मतलब एक बात आप लोगों को ध्यान देना होगा कि only for goods, only for goods purchase and sale account, account open, ठीक है। उसके बाद purchase of assets and investment, purchase of assets and investment will be increase the amount of relevant item. जाहिर सा बात है अगर हम एसेट्स परचेज करेंगे तो that will increase हो जाएगा और एसेट्स इंक्रीज होगा तो that means वो कहाँ जाएगा, डेबिटेड साइड में जाएगा। वही यहाँ पे लिखा हुआ है, hence the asset in the investment account is debited and sales of goods and investment will be decrease the amount of the relevant item. और उस चीज को अगर मैं अगर बेच दूँ, जैसे कि जो मैं बेच रहा हूँ वो एसेट्स है ना, अगर मैं इसको बेचूँगा तो एसेट्स अगर डिक्रीज होगा तो that will goes on the credit side. ये हम लोग को ऑलरेडी मालूम है। यहाँ पे वही चीज लिखा हुआ है, hence the assets और इन्वेस्टमेंट अकाउंट is credited.
तो I hope कि आप सबको समझ में आया होगा कि कब आप परचेज अकाउंट खोलेंगे, कब आप सेल अकाउंट खोलेंगे। और कब मतलब सबसे पहला चीज़ तो यही है कि कब आपको sale and purchase account open करना है और कब नहीं करना है, ठीक है ना। ये आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए इससे रिलेटेड कुछ हम लोग क्वेश्चन देखेंगे जिसके जरिए हम लोगों को ये और समझ में आएगा कि किस प्रकार का ट्रांजेक्शन के लिए हम लोग परचेज अकाउंट खोलेंगे या फिर रिलेवेंट एसेट्स या इन्वेस्टमेंट अकाउंट में ही उसका काम चलेगा, ठीक है। तो यहाँ इसको मैं हटा देता हूँ और हम लोग नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं। अब यहाँ पे जैसे पहला क्वेश्चन में देखिए क्या मेंशन किया गया यहाँ पे, गुड्स। अब गुड्स मेंशन कर दिया गया है, that means goods किसके लिए खरीदते हैं भैया, गुड्स हम लोग बेचने के लिए खरीदते हैं, ठीक है ना, ये पर्पस के लिए खरीदते हैं, ठीक है, कि इसको बेच के हम लोग प्रॉफिट कमाएंगे। तो ये इसके लिए क्या होगा, गुड्स अमाउंटिंग ऑफ इतना brought from Hari, brought from Hari मतलब हरी से खरीदा गया, that means purchase किया गया, तो इसके लिए हम लोग को परचेज अकाउंट खोलना पड़ेगा। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ purchase account will be opened. Okay, next goods sold किया जा रहा है किसको, जेकब को। भैया गुड्स था, that means बेचने का सामान रखा हुआ था घर यहाँ दुकान में, तो ये इसके लिए क्या खुलेगा भैया, गुड्स है तो सेल अकाउंट खुलेगा ही खुलेगा, तो इसमें सोचने वाली कोई बात है ही नहीं। फिर प्लांट सोल्ड, अब देखिए प्लांट is an assets ना, जब भी एसेट्स अगर हम लोग बेच रहे हैं तो क्या होगा, पर्टिकुलर एसेट्स का ही अकाउंट खुलेगा, तो यहाँ पे P L A N T plant account खुलेगा, बात खत्म। नेक्स्ट क्या दिया हुआ, पर building, building is also assets, तो यहाँ पे क्या होगा कि बिल्डिंग का अकाउंट खुलेगा, B I L D I N G building account will be open, ठीक है। अब यहाँ पे गौर करिएगा, यहाँ पे बोला गया है फर्नीचर मर्चेंट सोल्ड फर्नीचर। अब यहाँ पे डायरेक्ट गुड्स वगैरह नहीं दिया हुआ, लेकिन यहाँ पे मेंशन कर दिया कि फर्नीचर का व्यापारी फर्नीचर बेच रहा है। तो यहाँ पे भैया फर्नीचर का व्यापारी मतलब ये बंदा जो है ये फर्नीचर का व्यापार करता है, व्यापार करता है तो फर्नीचर इसका क्या है, गुड्स है, तो that's why यहाँ पे क्या होगा, सेल अकाउंट ओपन होगा। उसके बाद share of A limited sold for इतना शेयर बेच रहा है, तो भैया शेयर क्या होगा, शेयर या फिर कोई भी इन्वेस्टमेंट के लिए पर्टिकुलर वही अकाउंट खुलेगा, तो यहाँ पे शेयर अकाउंट खुलेगा। डिवेंचर है तो इसके लिए क्या खुलेगा भैया, पर्टिकुलर डिवेंचर अकाउंट खुलेगा, ठीक है ना। और नीचे में क्या दिया हुआ, ten typewriter purchase from typewriter dealer. Typewriter dealer मतलब ये बंदा टाइपराइटर खरीदता और बेचता है, और हम लोग कितना खरीद रहे हैं, दस खरीद रहे हैं, तो इसके लिए क्या होगा, परचेज अकाउंट बनेगा, क्योंकि इसको हम लोग खरीद रहे हैं बेचने के मकसद से। ये पता कैसे चल रहा है कि देखिए यहाँ पे ten typewriter, ten typewriter purchase by typewriter dealer, ठीक है। तो I hope कि आपको आज का क्लास अच्छा लगा हुआ, अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और इसी तरह का वीडियो देखने के लिए, कंटिन्यू देखने के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करिएगा, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरा चैनल विजिट कर रहे हैं तो।